सभी साथियों को मेरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आज 16 फरवरी के जनसत्ता विश्लेषण में। आइए शुरू करते हैं आज का विश्लेषण। प्रथम पृष्ठ पे हमारे सामने जो खबर आ रही है वो है इलेक्शन बॉन्ड, जो भारत सरकार द्वारा सन 2018 में लाए गए थे, उनको सुप्रीम कोर्ट, माननीय सुप्रीम कोर्ट और माननीय मुख्य न्यायाधीश साहब ने खारिज कर दिया है और कहा है कि असंवैधानिक है। इलेक्टोरल बॉन्ड्स जिनका मुख्य जो उद्देश्य था वो था पहचान छुपाना, जो पार्टियों को दान करते हैं उद्योगपति या व्यक्ति, उनकी पहचान छुपाकर पार्टियों तक पैसा पहुंचाना था इलेक्टोरल बॉन्ड का काम। सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये पूरी तरीके से आरटीआई के नियमों का उल्लंघन है और ये नागरिकों के हित में एक गलत कदम है। और सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा है कि इलेक्शन बॉन्ड वाली योजना के माध्यम से, जो कि बेसिकली एसबीआई इसका केयर टेकर बैंक था, इलेक्शन बॉन्ड क्या जितना भी ब्यौरा जिस दिन से शुरू हुआ है उसका हिसाब दीजिए, पूरा रिकॉर्ड दीजिए किसने क्या क्या आपको बॉन्ड जमा कराया है। मतलब कि पूरी ट्रांसपेरेंसी होने वाली है। सुप्रीम कोर्ट ये प्रयास कर रहा है कि देश में जो चुनावी व्यवस्था है वो पूर्णतः ट्रांसपेरेंट रहे। चलिए आगे आते हैं हमारे संपादकीय पे, आर्थिक सुधार और मौजूदा दौर। इन दिनों बार फिर से उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों का जिक्र होने लगा है। आर्थिक सुधारों को भुलाया नहीं जा सकता, उसे के चलते आज भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था है। हालाँकि वैश्विक अर्थव्यवस्था को इस दौर में हमने जीडीपी को आधार बनाया है, जबकि तस्वीर का दूसरा पक्ष ये भी है, वह प्रति व्यक्ति आय के हिसाब से विकसित होने को हम खुद दो सौ सैंतालीस तक का समय लेकर चल रहे हैं। मतलब हम लोगों ने समय लिया है कि हम ट्वेंटी फोर्टी सेवन तक जो है पूरी तरीके से बढ़िया हो जाएंगे, एकदम डेवलप्ड। चौबीस जून उन्नीस सौ इक्यानवे नाइनटीन नाइन्टी वन को संसद में तत्कालीन वित्त मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने अपने बजट भाषण में कहा था कि इस पृथ्वी पर ऐसी कोई शक्ति नहीं है जो उस विचार को रोक सके जिसके आने के समय निश्चित हो। तत्कालीन सरकार उस समय की दुर्बल आर्थिक स्थिति को देखने हुए बहुत दृढ़ संकल्प थी कि आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत अभी तक कर देनी चाहिए, वरना बहुत देर हो जाएगी। साथ ही हम जानते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे का दौर अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में बहुत ही यादगार रहा है, क्योंकि यही वो समय था जब सरकार ने उदारीकरण की नीति अपनाई थी, एलपीजी रिफॉर्म लाए थे, उदारीकरण और निजीकरण, क्योंकि इससे पहले लाल फीताशाही चल रही थी, सरकारी तंत्र बिल्कुल भी किसी किसी भी क्षेत्र को आगे उठने देने नहीं दे रहा था। इतनी धीरे धीरे काम हो रहा था कि कई क्षेत्र प्रभावित रहे थे और उनका विकास नहीं हो पा रहा था। सरकार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में तय करा कि हम उदारीकरण की नीति लाएँगे, जिसके माध्यम से कई क्षेत्रों को खुली छूट दे दी गई थी कि अपना विकास आप अपने आप करते रहिए, हमारी कोई भी हस्तक्षेप नहीं होगा। लाइसेंस राज कहते थे उस ज़माने में, लाइसेंस राज मतलब लाइसेंस लेने के लिए सरकारी दफ्तरों के आसपास आपको भागना पड़ता था, वो भी कब मिलता था भगवान जाने। आगे आते हैं, एक बार फिर से पीछे चले और ज़रा याद करें वह दौर जब घर में टेलीफोन लगाने के लिए दो से तीन वर्ष तक इंतज़ार करना पड़ता था और आज हम विश्व के मोबाइल पर इंटरनेट के सबसे बड़े उपभोक्ता हैं। आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत के बाद से आम जीवन का पूरी तरह बदल गया है। जब से हम जब से हमने प्राइवेट कंपनीज़ को टेलीकॉम सेक्टर में आने दिया है साथ ही, तब से हम देखिए कितना आसानी से बातचीत कर पाते हैं, हम इंटरनेट यूज़ कर पाते हैं। और पहले वो ज़माना था जब हमें टेलीफोन में आने वाली समस्याओं को लेके बी एस एन एल के दफ्तर पर जाना पड़ता था। वही बी एस एन एल जहाँ पे काम कभी भी समय से नहीं होता था। भारत का विशाल बाज़ार जिसमें उस के उपभोक्ता की क्रय क्षमता सबसे बड़ी सत्ता रखती है, का आकर्षण पूरे विश्व में है। वर्तमान समय की सच्चाई के पीछे का आधार नब्बे के आर्थिक सुधारों की मुख्य सोच एलपीजी है, जैसे कि हमने को बताया है आपको। देखिए, सरकार और जो भी राष्ट्र होता है आपका, अगर उसे आर्थिक रूप में कामयाब होना है तो उसको पहली बात तो कई क्षेत्रों को खुली छूट देनी चाहिए, लिबरलाइज कर देना चाहिए, ताकि वो क्षेत्र अपने आप अपनी अपनी ग्रोथ करते रहें, अपना विकास करते रहें। ऐसा ना करने पे क्या होगा कि अगर हम ज़बरदस्ती चेन बाँध के रख देंगे किसी चीज़ से, तो उसका दायरा उतना ही हो जाएगा गोल, और वो कभी भी विकास नहीं कर पाएगा। वहीं पर अगर हम उसे खुली छूट देते हैं तो दुनिया जीत सकता है वो क्षेत्र। ये अचंभित अचंभित करने वाली बात है कि जीडीपी के हिसाब से विश्व की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था वाला मुल्क मुल्क विश्व की गरीबी में तकरीबन बीस फीसद का हिस्सा रखता है। हमने इंग्लैंड को जीडीपी में पीछे तो छोड़ दिया, लेकिन प्रति व्यक्ति आय के मामले में हम उससे आज भी बहुत नीचे हैं। हम इंग्लैंड से साथियों पर कैपिटा इनकम, जो पर कैपिटा इनकम होती है, हम उसमें भी बहुत पीछे हैं। मतलब अर्थव्यवस्था को नापने के बहुत सारे पैमाने होते हैं। सिर्फ ये नहीं कह सकते कि जीडीपी हमारा चल रहा है बढ़िया, मतलब हम एकदम मस्त चल रहे हैं। नहीं, पर कैपिटा इनकम हम यूके से भी पीछे हैं।
ठीक है। हमने इंग्लैंड को जीडीपी में पीछे छोड़ दिया है, लेकिन प्रति व्यक्ति आय के मामले में हम उससे आज भी बहुत पीछे हैं, क्योंकि नब्बे के अधिक सुधारों में शायद प्रति व्यक्ति आय बढ़ाने के संबंध में कोई ठोस विकल्प नहीं था। यहाँ भारत को की विशाल जनसंख्या को एक नकारात्मक पक्ष मानने तार्किक नहीं लगता, क्योंकि इसी जनसंख्या के मध्य वर्ग की क्रय क्षमता आर्थिक विकास की मुख्य आधारशिला है। फिर जनसंख्या के करीब तबके का निवारण क्यों ना अपेक्षित हो। बहुत ही सही बात कही इस लेख में लेखक द्वारा। आगे आते हैं, हिंसक होते बच्चे। पिछले कुछ समय में बच्चों के भीतर बढ़ती हिंसक प्रवृत्ति को लेकर लगातार चिंता जताई जा रही है। ऐसे मामले में सामने आ रहे हैं जिनमें कम उम्र के बच्चे भी अपने सहपाठियों और यहाँ तक कि शिक्षकों पर जानलेवा हमला कर दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश के नोएडा में दो नाबालिग लड़कों ने जिस तरह एक स्कूल के अध्यापक को गोली मार दी, उससे यही पता चलता है कि समाज और व्यवस्था में स्तर पर एक गंभीर विकृति अपने भाव जमा रही है। खबरों के मुताबिक सकीपुर गाँव के स्कूल से थोड़ी दूर पर हुई घटना में गनीमत बस ये रही कि किसी तरह शिक्षक की जान बच गई, वरना हमले की प्रकृति को देखते हुए कहा जा सकता है कि आरोपी छात्रा का मकसद शिक्षक की हत्या करना रहा होगा। सवाल है कि इतने कम उम्र में बच्चे किसी मामूली बात पर हत्या करने ऐसी अपराध करने पर क्यों उतर जा रहे हैं। अव्वल तो शिक्षक पर हमला करने वाले नाबालिग को छात्रों के भीतर एक जघन्य स्तर के अपराध को अंजाम देने की बात क्यों आई? फिर इतनी कम उम्र के बच्चों के पास बंदूक जैसे जानलेवा हथियार कहाँ से आए? जाहिर है हमलावर बच्चे ऐसे लोगों के दायरे या संपर्क में अपने वक्त गुजार रहे हैं जिनके लिए अपराध एक सामान्य बात है। इसके अलावा कानूनी व्यवस्था का आलम ऐसा क्यों है कि किसी पर जानलेवा हमला करने वालों लोगों या बच्चों के भीतर पुलिस की कार्रवाई का खौफ काम नहीं करता? अगर समाज के ढांचे पे पलती विकृतियों और बच्चों के भीतर बढ़ती आपराधिक हिंसक प्रवृत्ति को लेकर सरकार और आम लोग गंभीर नहीं हुए तो इस तरह के बच्चों की ज़िंदगी की दिशा सबके लिए जटिल हालात पैदा कर देती है। साथियों, इस मुद्दे से हमें ये पता लग रहा है कि पहली बात तो बच्चों में क्या धैर्य ख़त्म हो रहा है, पेशेंस ख़त्म हो रहा है, उनके अंदर एथिकल डिलेमा क्यों आ रहा है, जिसमें वो अपने, देखिए कोई छोटी सी बात ही रही होगी तभी, और बच्चों के साथ क्या बात होती है। ऐसा एथिकल डिलेमा क्या आया कि उसने अपने गुरु को ही मारने की कोशिश करी, गोली मारने की, वो भी। पहली बात तो यहाँ पे हमको छात्रों के समय समय पे काउंसलिंग कराने का प्रयास करना चाहिए ताकि हम जान सकें कि उनकी मनोस्थिति क्या चल रही है।
पेरेंट्स की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो सुनिश्चित करें कि बच्चे उनके कहाँ उठ रहे हैं, कहाँ बैठ रहे हैं। गलत लोग अगर उठे के बैठेंगे तो परिणाम भी गलत होंगे। दूसरी बात, अगर ऐसी कोई समस्या होती भी है तो पेरेंट्स को और गार्जियंस को अपने बच्चों से समय समय पर बात करती रहनी चाहिए, जिससे उनके मन की बात बाहर निकल आए। शायद हम किसी बच्चे को अपराधी बनने से रोक पाएँ, वरना ऐसा जुर्म करने पे तंत्र की आँखों में तो आप एक मर्डर हो जाएँगे, एक खूनी हो जाएँगे और आपका भविष्य भी ख़राब हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं। फिल्मी जगत की खबरें हैं, हमारे किसी काम की नहीं आएंगी अभी, फिर भी आप अध्ययन करिएगा, हर चीज़ का नॉलेज होना चाहिए। आगे देखते हैं, खेल जगत में कोई विशेष खबर आई होगी तो हमारे लिए आ, काम की होगी। दिल्ली में ये वर्ल्ड बुक फेयर लगता है, ये वर्ल्ड बुक फेयर मेला होता है। आप इसका आ, बिल्कुल जाइएगा, इसको लाभ उठाइए, इसका आनंद उठाइए। ये बहुत ही बढ़िया मेला होता है वर्ल्ड बुक फेयर। बहुत सारी किताबें मिलती हैं यहाँ पे, अच्छी अच्छी किताबें मिलती हैं। आज के देखते हैं। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो, खुश रहिए और जीवन को जिए खुल के।